नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे 14 सितंबर की शिफ्ट वन, टू और थ्री, ठीक है। टोटल 60 क्वेश्चन हो गए, इसको भी फिनिश करते हैं। चलो फिर देखते हैं कैसे सवाल इसमें पूछे गए हैं। देखो पहला सवाल है, श्री कालरा ने अपने बेटे की शिक्षा के खर्चों को पूरा करने के लिए एक लाख पैंतीस हजार ऋण पर लिए। यदि वार्षिक रूप से संयोजित ब्याज की दर 12% वार्षिक है तो दो वर्ष तीन माह के बाद उनके ऋण चुकता करने के लिए कितनी धनराशि कमानी होगी। तो सबसे पहली बात तो यहाँ पर क्या कह रहा था, वार्षिक रूप से संयोजित, यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज की बात चल रही है। यानी कि अगर हम लिखते दो वर्ष, दो वर्ष के लिए यहाँ पर एक एक वर्ष ये हो गया, तीन माह हो गए, इसके लिए भी रेट बारह परसेंट, इसके लिए भी बारह परसेंट, और बारह महीने के लिए बारह परसेंट थी तो तीन महीने के लिए कितनी हो जाएगी, तीन परसेंट रेट हो जाएगी। यानी कि इस तरीके से हमें करना पड़ेगा। तो यहाँ से अगर करेंगे तो चार तीन बारह, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस हो गया, यानी कि पच्चीस से अट्ठाईस हो गया, ठीक है। यहाँ से करेंगे तो सौ से एक सौ तीन हो जाएगा, लेकिन ये दो बार था तो इसको कर लो, सौ से एक सौ तीन हो गया, ठीक है। तो पच्चीस पच्चीस हम छह सौ पच्चीस और आ जाएंगे दो जीरो, यहाँ पर करेंगे सात सौ चौरासी, गुणे में हो गया सौ प्लस का तीन हो गया, यानी कि seven eight four double zero, तीन चौकू बारह हो गया, तीन अट्ठे चौबीस एक पच्चीस हो गया, और तीन सत्ते इक्कीस और दो तेईस हो गया, ठीक है। दो पाँच चार तीन सात आठ दो दस की जीरो, हाथ से लगा एक आठ हो गया। यानी कि जब हमारा प्रिंसिपल इतना है तो अमाउंट इतना बन रहा है। अब इसी का मान दिया गया था किसका, सिक्स टू फाइव का, यानी कि six two five double zero का मान दिया गया one three five triple zero, और हमें निकालना था एट जीरो सेवन फाइव टू। अब यहाँ से देख सकते हैं आप कैलकुलेशन होने वाली है अच्छी खासी, तो जितना बच सकते हैं पहले तो उतना ही बच लें। पच्चीस पच्चीस हम छह सौ पच्चीस हो गया, डबल जीरो हो गया। इधर करेंगे तो पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस हो गया, बचा दस, पच्चीस चौकू सौ, डबल जीरो हो गया। पच्चीस एकम पच्चीस हो गया, इधर करेंगे तो पच्चीस दूनी पचास, चार बच गया, भाग तो जाएगा नहीं, एक बार जाएगा, फिर पांच बचा, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ हो गया। अब यहाँ पर दो सौ सोलह का गुणा इसमें करना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर एक चीज देखो, छह दूनी बारह किया, यानी कि यूनिट डिजिट दो आना है, तो ये कैंसिल आउट, ये तो चला ही गया क्योंकि पॉइंट तो दो के बाद आना ही था। अब हमारे पास ये दो ऑप्शन बचे हुए हैं, यानी कि दो ऑप्शन के लिए यहाँ पर या तो ऐसा करो इक्कीस का गुणा कर लो, तब हमें समझ में आ जाएगा कि हम कहाँ तक जा सकते हैं। तो और यहाँ पर वन सेवन फोर लिखा है, डिफरेंस ज्यादा है तो हम यहाँ पर कर लेते हैं टू वन जीरो का गुणा, तो इक्कीस दूनी बयालीस और इक्कीस पंजे एक सौ पाँच, चार एक सौ नौ हो गया, हासिल लगा दस हो गया। इक्कीस सत्ते एक सौ सैंतालीस में दस जोड़ देंगे तो एक सौ सत्तावन हो गया, हासिल लगा एक हो गया। इक्कीस अट्ठे एक सौ अड़सठ हो गया, एक जोड़ देंगे तो एक सौ उनहत्तर हो जाएगा। तो वन सिक्स नाइन यहाँ पर पहुंच गए, बात खत्म हो गई। तो इस तरीके से इसको करना था, बस टेबल याद हो इक्कीस वगैरह का आराम से हो जाएगा। और वैसे भी ये छह का क्यूब होता दो सौ सोलह, तो वहां से भी कर सकते थे।
लेकिन हाँ कैलकुलेटिव था सवाल। अगला सवाल, एक आदमी ने बहत्तर मिनट में इतने किलोमीटर की दूरी तय करने का निर्णय लिया। उसने दो तिहाई दूरी पांच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से और शेष दूरी को कुछ अलग चाल से तय करने का निर्णय लिया। दो तिहाई दूरी तय करने के बाद चा, के बाद चाल ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर दो तिहाई यानी कि पूरी डिस्टेंस अगर तीन तीस का दो तिहाई करेंगे तो दो हो गया, इधर एक बचा है। अब ये जो चाल थी यानी कि दो और एक तीन डिस्टेंस हो गई, डिस्टेंस इसी का तीन का मान हमको दिया गया था सेवन पॉइंट फाइव यानी कि टू पॉइंट फाइव गुना, तो यहाँ पर करेंगे ये टू पॉइंट फाइव हो गया और ये पूरा पांच हो गया, यानी कि ये डिस्टेंस रही। अब ये वाला जो पहला वाला था वो पांच की चाल से, इसका हमें कुछ पता नहीं, लेकिन टोटल जो टाइम लगा है वो बहत्तर मिनट लगे। लेकिन हम यहाँ से सॉल्व करेंगे घंटे में आएगा तो साठ से भाग कर लेंगे, ये भी घंटे में बन गया। अब क्या बचा कैलकुलेशन, ये वन हो गया, बारह छंग बहत्तर हो गया, बारह पंजे साठ हो गया, इधर करेंगे तो पांच एकम पांच हो गया और बारह पंजे साठ होता है तो ये हो जाएगा, यानी कि टू पॉइंट फाइव अपॉन में एक्स, और ये वन जो इधर वन आया ना ये उधर पहुंच जाएगा, यानी कि पॉइंट का टू हो गया, तो एक्स बराबर करेंगे तो पच्चीस बटे में दो आ गया, यानी कि आंसर साढ़े बारह किलोमीटर प्रति घंटा। अगला सवाल, छह कुशल श्रमिक एक काम को चार दिनों में कर सकते हैं, तीन दिनों के बाद तीन और कुशल श्रमिक उनके साथ शामिल हो जाते हैं, शेष काम को पूरा करने में उन्हें अब कितने दिन का समय लगेगा। देखो तीन दिनों के बाद आए ना, यानी कि जो छह कुशल श्रमिक थे उन्होंने तीन दिन का काम कर लिया, उनका काम बचा कितने दिन का, एक दिन का। यही काम क्या हुआ, ये तीन और आ गए, यानी कि अब टोटल नौ हो गए। तो ये कह रहा था शेष काम कितने दिनों में होगा, एक्स दिनों में होगा, यानी कि एक्स बराबर लिखेंगे तीन दूनी छह, तीन त्रिका नौ। अगला सवाल कह रहा था ग्रेजुएशन, एसीई, ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट के लिए बी और डी में कुल संख्या बतानी थी। अब देखो इंग्लिश में इसलिए पढ़ा क्योंकि ये पढ़ा नहीं जा रहा था मुझसे, इसलिए मैंने उसको पढ़ लिया। अब यहाँ पर देखो ये लिखा था ग्रेजुएट, ये लिखा था पोस्ट ग्रेजुएट, यानी कि इसमें देखेंगे ए सी ई, ए सी ई यानी कि ए के लिए पैंतीस है और सी के लिए कितना है पच्चीस और ई के लिए है पंद्रह, यानी कि तीस बीस पचास और दस साठ और सत्तर पचहत्तर हो गया। यानी कि यहाँ पर लिख सकते हैं कि सौ बराबर में two eight four double zero triple zero और पचहत्तर बराबर। अब इसमें देखेंगे तो दूसरी कंडीशन में बी और डी, यानी कि बी और डी को लेना था, यानी कि अठारह और बाईस कितना हो गया, चालीस परसेंट हो गया। तो यहाँ पर करेंगे सौ बराबर में दिया गया था कितना, चौबीस, यानी कि दो लाख चालीस हजार। इतना ज़्यादा क्यों दे देते हैं पता नहीं। अब यहाँ पर चालीस बराबर निकालना होगा, तो ये जीरो चले गए, दो जीरो चले गए। अब तो इसको लिख लेंगे पंद्रह पना में पचहत्तर, ठीक है। तो एक जीरो तो ऑलरेडी बचा हुआ था उसको लिख लो, पाँच चौकू बीस हो गया, पाँच अट्ठे चालीस और दो बयालीस हो गया, पाँच दूनी दस और चार चौदह हो गया, गुणे में पंद्रह करेंगे, इधर लिख लेते हैं तो इधर लिख लेते हैं बिल्कुल अलग, तो जीरो जीरो पंद्रह दूनी तीस हो गया, ऐसे लगा तीन हो गया, पंद्रह चौकू साठ और तीन तिरसठ हो गया, हासिल लगा छः पंद्रह कम पंद्रह छः इक्कीस हो गया, यहाँ पर जीरो और ये इसको लिख रहे हैं, ठीक है, तीन जीरो आ जाएंगे तो तीन जीरो ये हटा दो, ये हटा दो, यानी कि इसमें भी है तीन जीरो, तो कर सकते हैं आगे फिर करना पड़ेगा और क्या कर सकते हैं। चौबीस चौकू छियानवे हो तो रहा है, छः तीन नौ हो गया, जीरो तीन आंसर आ गया, ठीक है। अगला सवाल, तीन संख्याएं एक दो तीन के अनुपात में है, प्रत्येक संख्या में पांच जोड़ने पर अनुपात इतना हो जाता है, सबसे छोटी संख्या क्या है? एक में देखो एक जोड़ा तो कितना हुआ दो हो गया, दो में एक जोड़ा तो तीन हो गया, तीन में एक जोड़ा तो चार हो गया, डिफरेंस सब में बराबर आ रहा, तो कितना जोड़ने पर एक में एक बराबर में पांच हो गया, सबसे छोटी संख्या एक था, आंसर पांच। अगला सवाल, एक निश्चित धनराशि का एक निश्चित अवधि के लिए 12% वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर निवेश किया जाता है। यदि अवधि के अंत में धनराशि मूलधन का चार गुना हो जाती है तो निवेश की अवधि क्या होगी? अवधि के अंत में बोला यानी कि साधारण ब्याज है, अब कह रहा था चार गुना हो जाती है, यानी कि ब्याज कितना मिला तीन रुपया, तीन ब्याज मिला किस पर एक पर, रेट क्या थी बारह, समय हमें निकालना था और बटे में सौ हो गया, आंसर आ जाएगा पच्चीस, बस तीन चौकू बारह और सौ काट लेना। दो शहरों के बीच की दूरी नौ घंटे में साठ की चाल से तय की जाती है, चाल किलोमीटर प्रति घंटा में कितनी बढ़ाई जानी चाहिए ताकि यात्रा के समय में एक घंटे की बचत की जा सके? यानी कि पहले नौ घंटे लग रहा था, अब आठ घंटे लगने हैं, ये कह रहा था। डिस्टेंस तो दोनों जगह सेम जाना है, यानी कि रेशियो पे काम कर ले तो स्पीड का रेशियो आठ और नौ हो गया। आठ बराबर दिया गया था साठ किलोमीटर प्रति घंटा, यानी कि आठ सत्ते छप्पन, आठ पन्ने चालीस, सेवन पॉइंट फाइव गुना हो गया। यानी कि हमें स्पीड कितनी बढ़ानी चाहिए, यहाँ से देखो कितनी बढ़ाई गई एक, यानी कि आठ बराबर इतना हो गया तो एक बराबर कितना हो जाएगा सेवन पॉइंट फाइव ऑलरेडी आ जाएगा। अगला सवाल, the diameter of base of a cylindrical vessel is 30 centimeter and its height is 56 centimeter, find its curved surface area. देखो कह रहा था डायामीटर यानी कि व्यास दिया गया था 30 सेंटीमीटर, तो रेडियस कितनी हो जाएगी 15, हाइट मतलब ऊंचाई दी गई थी हमको छप्पन, और पूछा गया था कर्व सरफेस एरिया यानी कि वक्र सतह का क्षेत्रफल। अब किस पर बात कर रहे थे सिलेंडर पे, तो टू पाई आर एच हो जाएगा। सबसे पहले तो 11 की डिविजिबिलिटी देखना था, ठीक है, उसके बाद कैलकुलेशन कोई करना, अगर पहले मिल जाता तो बहुत आसान हो जाएगा। सात अट्ठे छप्पन हो गया, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस हो गया, बाईस दूनी चवालीस हो गया, जीरो हो गया, बारह चौक अड़तालीस हो गया, बारह चौक अड़तालीस चार बावन आंसर। अगला सवाल, ए और बी एक काम को 30 और 40 में कर सकते हैं। बी साथ मिलकर काम करना शुरू करते हैं, लेकिन एक निश्चित समय के बाद ए काम छोड़ देता है और बी शेष काम को 25 दिनों में पूरा करता है। ए कितने दिनों के बाद काम छोड़ता है? तो देखो ए और बी, ये तीस हो गया, ये चालीस, एलसीएम एक सौ बीस हो गया, इसकी इफिशियंसी चार, इसकी तीन हो गई। अब बी ने शेष काम अकेले जो किया है वो पच्चीस दिन किया है, यानी कि पच्चीस दिन में उसने कितना काम किया होगा, पचहत्तर काम किया होगा। यानी ने जो ए और बी ने मिलकर कितना किया होगा एक सौ बीस में, ये अकेले वाला निकाल दो इनका, तो एक सौ बीस से सत्तर गया तो पचास बचा, पांच और कम कर दो पैंतालीस। ये किसने किया, ये ए प्लस बी ने किया मिलकर, तो पैंतालीस बटे में सात, यानी कि इतने दिन उन्होंने काम किया मिलकर, उसके बाद ए छोड़कर चला गया, तो आंसर आ गया सात छक्का बयालीस और तीन पैंतालीस बटे में सात। अगला सवाल, एक घनाव की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई इतने के अनुपात में है, यदि घनाव का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल इतना है तो घनाव के विकर्ण की लंबाई क्या होगी। देखो कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, टू एल बी प्लस का बी एच प्लस का एच एल होता है। अब इनमें सब में गुणा करेंगे तो एक चीज तो ध्यान रखना, अगर हम इसको एक्स एक्स मानेंगे सबको तो एक्स स्क्वायर आना ही आना है, तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते थे, टू इंटू में एक्स स्क्वायर, और इनका गुणा छह तिया अठारह हो गया, चार तिया बारह हो गया, और क्या हो गया छह तिया अठारह, छह चौक चौबीस हो गया, तो बारह तिया छत्तीस हो गया, और बारह तिया छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस और छह चौवन हो गया, ठीक है, तो ये चौवन हो गया, बराबर में कितना दिया था, नाइन सेवन टू दिया था, तो नौ छक्के चौवन जीरो, नौ एकम नौ जीरो, नौ अट्ठे बहत्तर हो गया, छह दूनी बारह नहीं में एक सौ आठ, एक्स बराबर तीन आ गया। अब देखो विकर्ण हमें जब निकालना है तो एक चीज बता देखो, अगर हम डायरेक्ट लिखते तो ऐसे लिखते छत्तीस प्लस का चार चौको सोलह प्लस का तीन का नौ नौ छः पंद्रह, पंद्रह छः इक्कीस आ रहा, हासिल लगा एक हो गया, आंसर लगा दो भाई। देखो बाहर तीन आना है और अंदर एक आना है, बात खत्म हो गई, ये सारे कैंसिल हो गए। भाई देखो यहाँ पर अगर आप लिखते तो सिक्स एक्स का होल स्क्वायर प्लस का फोर एक्स का होल स्क्वायर और प्लस में थ्री एक्स का होल स्क्वायर लिखते तो एक्स स्क्वायर तो कॉमन लेके रूट के बाहर क्या आ जाता, एक्स बना देता, तो वो तो तीन आना ही आना है, तो इसलिए ये दो ऑप्शन कैंसिल आउट हो गए और इनका यूनिट डिजिट चेक कर लिया। अगला सवाल, 2011 में उपस्थित होने वाले कुल छात्रों में से कितने परसेंट छात्र चिकित्सा क्षेत्र में उपस्थित हुए? तो चिकित्सा क्षेत्र में उपस्थित कितने हुए, 345 हुए। अब टोटल कितने उपस्थित हुए वो भी हम देख लेते, तो 345 यानी कि पांच, और यहाँ पर तो जीरो है, पांच एक छः हो गया, छः चार दस हो गया, दस की जीरो हो गया, हासिल लगा एक हो गया, यानी कि पांच और पाँच चार नौ और नौ और एक दस, दस और एक ग्यारह, हासिल लगा एक हो गया, चार हो गया, चार और चार आठ हो गया, आठ चार बारह हो गया, बारह और तीन पंद्रह हो गया, तो पंद्रह सौ दस आया यहाँ पर, यानी कि one five one zero into में हंड्रेड कर देंगे, तो ये इससे कैंसिल आउट हो गया। अब इसमें डायरेक्ट कर लो one five one three four five zero, तो यहाँ पर सबसे बड़ा दो लिखा है तो दो लिख दो, दो एकम दो, पंद्रह दूनी तीस, पाँच से दो गया तीन, चार बचा, उतारा लिया जीरो। अब देखो सबसे बड़ा क्या लिखा, दो के बाद पांच लिखा। अब यहाँ पर अगर पांच का गुणा करोगे तो चार से बड़ा आ जाएगा, हटा दो। फिर इससे बड़ा छोटा क्या लिखा था, तीन, तो पंद्रह तीन पैंतालीस होता है। तो यहाँ पर देखो अब हो सकता है यहाँ पर राउंड ऑफ करके लिया हो, भाई पूरा तो कट नहीं रहा है, तो अगर अगर हम तीन करेंगे तो पंद्रह तीन पैंतालीस बढ़ा तो दो करेंगे, दो एकम दो, दो पंजे दस हो गया, दो एकम दो हो गया। अब यहाँ पर क्या करेंगे, दो पंजे दस, दो एकम दो एक तीन हो गया, दस से दो गया आठ बचा, दो बचा एक सौ अट्ठाईस आया। अब पॉइंट लगाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे, यानी कि आठ एकम आठ हो गया, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, तो यहाँ पर बाईस दशमलव आठ बार चला गया। जब इसका राउंड ऑफ करेंगे तो कितना आंसर आ जाएगा, तेईस परसेंट। ठीक है, अगला सवाल, लड़के और लड़कियों की एक कक्षा में लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से दोगुनी है। यदि 20 और लड़के कक्षे कक्षा में शामिल हो जाते तो लड़कियों और लड़कों का अनुपात एक अनुपात एक हो जाता। शुरुआत में कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी थे? अब देखो केवल लड़के आए हैं, लड़कियों में तो कोई फर्क नहीं पड़ा। अब यहाँ पर कह रहा था लड़कों की संख्या की दोगुनी पहली कंडीशन में, यानी कि ये बॉयज ये गर्ल्स हो गए। लेकिन जब लास्ट में जब लड़के आ गए तो क्या हुआ, एक अनुपात एक हो गया, यानी कि गर्ल्स में तो फर्क नहीं पड़ा। तो यहाँ पर इनका दो का मल्टीप्लाई कर दो, जितनी लड़कियां यहाँ पर हैं उतनी यहाँ पर है। कितने लोग आ गए भाई, एक, एक बराबर में कितना हो गया बीस, शुरुआत में कितने थे तीन, तो आंसर क्या आ गया सिक्सटी। अगला सवाल, अतुल एक ग्राहक को पी परसेंट लाभ पर माल बेचता है। यदि ग्राहक के लिए माल का क्रय मूल्य इतना है और अतुल इतने का लाभ अर्जित करता है तो पी का मान क्या होगा। देखो लाभ दिया गया था और ग्राहक के लिए ये क्रय मूल्य हो गया, यानी कि अतुल के लिए ये क्या था, ये सेलिंग प्राइस था। तो अतुल ने जो प्रॉफिट लिया है वो तीस के का लिया है, एक सौ पचास के से एक सौ पचास के से तीस के घटा देंगे तो कितना बचा, एक सौ बीस के बचा, यानी कि तीस के का प्रॉफिट किस पर लिया, एक सौ बीस के पर, गुणे में सौ हो गया, ये कैंसिल आउट हो गया, इधर चार बार पच्चीस परसेंट आंसर। अगला सवाल, अब इसको सॉल्व कर लेते हैं भाई। सबसे पहले इसको तीन दूनी छः और एक सात बटे में दो प्लस का दो बटे में तीन, एलसीएम ले लिया, छः हो गया तो सात तिया इक्कीस हो गया, दो दूनी चार हो गया, यानी कि यहाँ पर लिख सकते हैं पच्चीस बटे में छः, ठीक है, गुणे में हो गया चार बटे में पाँच, यानी कि पचम पच्चीस हो गया, दो दूनी चार हो गया, दो तिया छः, यानी कि दस बटे में तीन आ गया। अब हम इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये पाँच तिया पंद्रह एक सोलह बटे में तीन, गुणे में तीन बटे में आठ, तीन से तीन कैंसिल, आठ दूनी सोलह हो गया, यानी कि दो प्लस का दस बटे में तीन हो गया, तीन दूनी छः यानी कि सोलह बटे में तीन आ गया, यानी कि ये पूरा टर्म हम सॉल्व करके आए तो कितना आया, सोलह बटे में तीन। अब इसको सॉल्व करेंगे तो चार चौकू सोलह एक सत्रह बटे में चार हो गया। जब यहाँ पर हम पूरा जब सॉल्व करेंगे तो सत्रह बटे में चार गुणे का साइन तीन ऊपर सोलह नीचे आ गया, यानी कि सत्रह तिया इक्यावन और सोलह चौकू चौसठ हमारे पास बना के। अब हम जब इसको सॉल्व करेंगे तो छह पंजे तीस और चार चौंतीस बटे में पांच हो जाएगा। अब यहाँ पर भी डिवाइड का साइन था तो चौंतीस बटे में पांच गुणे का साइन करेंगे, चौसठ ऊपर पहुंच गया, इक्यावन नीचे, सत्रह दूनी चौंतीस, सत्रह तिया इक्यावन हो गया, यानी कि एक सौ अट्ठाईस बटे में पंद्रह हो गया। तो ये कैंसिल आउट, ये कैंसिल आउट हो गया, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस और आठ एक सौ अट्ठाईस। अगला सवाल।
आठ लीटर की मात्रा वाले मिश्रण में, एक मिश्रण में 80 परसेंट दूध और 6 लीटर की मात्रा वाले मिश्रण में दो में, मिश्रण दो में 60 परसेंट दूध है, दोनों मिश्रण मिला दिए जाते हैं तो अंतिम मिश्रण में दूध का प्रतिशत कितना होगा। अब एक चीज देखो भाई, दोनों को मिलाया जा रहा है, यानी कि हमसे पूछा गया मिक्सचर में, यानी कि पहले वाले में कुछ रहा होगा, दूसरे वाले में कुछ रहा होगा, दोनों को मिलाकर एवरेज हमसे पूछा गया कुल मिलाकर। तो आठ लीटर था, यहाँ पर कर लो दो चौकू आठ, दो तीन छह, ठीक है। चार में कितना परसेंट था, अस्सी परसेंट था। तीन में कितना परसेंट था, साठ परसेंट था। हमने इसका ओवरऑल एक बीच का मान लिया सत्तर, ठीक है। तो ये तो प्लस का दस हो गया, चार में करेंगे तो चालीस हो गया, यहाँ पर माइनस का दस हो गया, तीन का गुणा करेंगे तो दस तिया तीस हो गया। कुल मिलाकर जो भी हमने एवरेज माना है, जो भी मिक्सचर का मूल्य माना है, उससे तो ज्यादा ही आना परसेंटेज, यानी कि यहाँ पर दस बढ़ेगा, लेकिन एक में कितना बढ़ेगा, चार तीन सात से हमें डिवाइड करना पड़ेगा। तो सत्तू सत्तू उनचास, चार सौ नब्बे प्लस का दस बटे में सात, यानी कि आंसर आ गया पाँच सौ बटे में सात। अगला सवाल, अमित ने साठ मील प्रति घंटे की चाल से छह घंटे और चालीस मील प्रति घंटे की चाल से छह घंटे गाड़ी चलाई, पूरी यात्रा में उसकी औसत चाल क्या होगी, यानी कि एवरेज स्पीड बराबर total distance upon total time हो गया। तो 60 प्लस का 40, अच्छा स्पीड दी गई थी, तो 60 गुणे में 6 प्लस में 40 गुणे में 6 हो गया, ठीक है। टाइम कितना हो गया, 6 प्लस का 6 हो गया, तो यहाँ पर करेंगे 360 हो गया, 240 हो गया, यानी कि 600 बटे में 12 हो गया, आंसर आ गया हमारा 50। अगला सवाल, एक गहना तीन बार बेचा गया और कुल मिलाकर उसके मूल्य में 80 परसेंट की वृद्धि हुई। पहला विक्रेता क्रमशः 20 परसेंट का लाभ अर्जित करता है और दूसरा विक्रेता 25 परसेंट का लाभ अर्जित करता है। तीसरा विक्रेता द्वारा अर्जित लाभ बताना। देखो टोटल 100 से चीज 180 पहुंच गई, यानी कि 100 पर कुछ प्रॉफिट हुआ 20 परसेंट का तो 120 बटे में 100, 25 का प्रॉफिट हुआ तो 125 बटे में 100। और हमें तीसरे का नहीं पता, लेकिन हम इनका रेशियो बना सकते हैं बिल्कुल। पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौकू सौ, चार तिया बारह हो गया, इधर करेंगे तो ये छह हो गया, यानी कि पांच से छह हो गया, कितना भाई एक, एक बटे में पांच गुणे में सौ, यानी कि आंसर क्या आ गया बीस परसेंट। ठीक है, तो अर्जित लाभ क्या था, बीस परसेंट था तीसरे विक्रेता का। अगला सवाल, एक पुलिसकर्मी 250 मीटर की दूरी से एक चोर को देखता है। जब पुलिसकर्मी चोर का पीछा करना शुरू करता है तो चोर भी भागने लगता है। मान लीजिए कि चोर की चाल इतनी है और पुलिसकर्मी की चाल इतनी है, पकड़े जाने से पहले चोर कितनी दूरी भाग चुका होगा। अब यहाँ पर देखो 12 और ये हो गया टोटल, यानी कि डिफरेंस हमारे हिसाब से 2.5, इसका मान दिया गया था 250, ठीक है, इसको पांच बटे में अठारह कर देंगे और गुणे में कर देंगे, ये मत करो, गुणे में कर देंगे 10, तो ये जीरो यहाँ पर पहुंच गया, पच्चीस एकम पच्चीस हो गया, आंसर आ गया एक हजार मीटर, यानी कि कहने का मतलब एक किलोमीटर।
ठीक है, समझ में नहीं आई होगी ना बात। अब यहाँ पर देखो सिंपल सी एक बात समझो, क्या हुआ है कि ये कुछ डिस्टेंस पे रहे चोर पुलिस, चोर यहाँ से भागा यहाँ पर और पुलिस वाला भागा यहाँ से यहाँ तक, तो जो भी टाइम यहाँ लगा वही टाइम पुलिस वाले को लगा, टाइम कांस्टेंट हो गया, रेशियो पर काम कर लें, स्पीड में रेशियो 10 और 12.5 हो गया, डिस्टेंस में रेशियो फिर क्या होगा 10 12.5 होगा। हमारे हिसाब से कितना डिफरेंस है 2.5, इसी का मान दिया गया था 250। ठीक है, अब हमें क्या निकालना था चोर का, तो चोर के लिए तो ये था, यानी कि 10 बराबर निकाल लेंगे, आंसर आ जाता। समझ में आ गई होगी बात। अगला सवाल, दो संख्याओं का अनुपात इतना है, लघुत्तम समावर्त इतना है, इन दोनों संख्याओं के बीच अंतर कितना होगा, इनका डिफरेंस करेंगे। पहले तो देखो सिंपल सी बात एक देखना है, ये सेवन एक्स और सेवन एक्स हो गया, एलसीएम लोगे तो लोएस्ट कॉमन फैक्टर यानी कि x इंटू में सेवन इंटू में ग्यारह हो जाएगा, बराबर में क्या हो गया फोर सिक्स टू हो गया। ठीक है, उसके अलावा क्या कर सकते थे, फोर इंटू में x आता है, यानी कि ये कैंसिल ये कैंसिल आउट हो गया, केवल चार से यही तो दो टर्म कट रहे थे। आप कैलकुलेशन कर लेते हैं, ग्यारह चौक चौवालीस, ग्यारह दूनी बयालीस, सात छक्का बयालीस हो गया, यानी कि x बराबर क्या आ गया सिक्स आ गया। अब गुणा कर दो तो आंसर चौबीस। अगला सवाल, रिक्की अपने वेतन का 35% किराने के सामान पर, 15% ऋण पर, 14% बिजली के बिल पर और 6% अन्य खर्च करता है। यदि एक माह के अंत में उसकी बचत इतनी है तो उसका प्रति माह वेतन कितना होगा। अब देखो जो भी लिखा हुआ है उसमें कहीं शेष वगैरह लिखा है नहीं लिखा ना, तो इनको सबको जोड़ दो, 35 और 15, 35 15 50, 50 और 6 56 और 4 60 हो गया, 70 हो गया, यानी कि 70% वो खर्च कर दे रहा है 100 में से, तो बचा कितना उसके पास भैया 30, 30 बराबर दिया गया था 2400, यानी कि 80 गुना हो रहा था इसका। हमें निकालना था प्रति माह वेतन यानी कि 100 का मान, तो कितना हो गया 8000। अगला सवाल, यश को क्रमशः हिंदी, अंग्रेजी, गणित, भौतिक और रसायन में इतने इतने अंक मिलते हैं। गणित, हिंदी और अंग्रेजी में उसके औसत अंक गणित, भौतिकी और रसायन विज्ञान में उसके औसत अंक से अधिक है। यानी कि गणित, हिंदी और अंग्रेजी, पहले तो इनको सीक्वेंस में बैठाना पड़ेगा, यानी कि गणित तीसरे नंबर पर है और फिर हिंदी लेना पड़ेगा और फिर इंग्लिश लेना पड़ेगा। इंग्लिश कहाँ पर, अच्छा शुरुआत के तीनों लेने हैं, ठीक है, जोड़ लेते हैं तीनों एक साथ, यानी कि पाँच चार नौ दो ग्यारह हो गया, हासिल लगा एक हो गया, सात सात चौदह, चौदह छः बीस हो गया, ठीक है। फिर आगे देखते हैं कौन कौन सा था, गणित, भौतिक और रसायन, यानी कि गणित, भौतिक, रसायन लास्ट के तीनों, इनको ले लेंगे तो आठ आठ सोलह और सोलह दो सत्रह, सोलह दो अठारह, हासिल लगा एक, सात सात छः तेरह, तेरह छः उन्नीस हो गया। इनका डिफरेंस ग्यारह से आठ गया तो तीन बच गया, ठीक है।
और इतना ही बचेगा, और डिवाइड कर दो तीन से। अब डिवाइड क्यों किया गया तीन से भाई, ये तो आप समझ गए ना, ये एवरेज था तीन, ये एवरेज था तीन, इनका डिफरेंस करोगे तो कितना आ जाएगा तीन बटे में तीन। अगला सवाल, अब ये हमको दिया गया था, इसका रेशियो पूछा था, यानी कि सी ऊपर रखा गया तो यहाँ पर सी हम ऊपर लिख लेते तीन बटे में एक, बी कहाँ रहा है यहाँ पर नीचे, इसमें भी ऊपर कर दो एक बटे में दो, आंसर आ गया दो तीन बटे में दो। क्या हुआ भाई, देखो ए अपॉन में बी इंटू में बी अपॉन सी करेंगे तो ये कैंसिल आउट हो गया, बराबर में दो बटे में एक इंटू में एक बटे में तीन हो गया। हमसे अपोजिट पूछा गया था, जो ये निकल के आया वो ए अपॉन सी आया, पूछा गया था सी अपॉन ए। अगला सवाल, जब ब्याज वार्षिक रूप से संयोजित किया जाता है तो बैंक खाते में धनराशि सात वर्ष में दोगुनी हो जाती है। इस धनराशि को बैंक में आठ गुना करने के लिए कितने वर्ष का समय लगेगा? तो फिर यहाँ पर देखो दोगुनी हो गई, कितने वर्ष में हुई, सात वर्ष में हो गई, ठीक है। अब वो वार्षिक कह रहा था ना, तो यहाँ पर चक्रवृद्धि ब्याज वाली बात चल रही है, ऐसा नहीं बोला कि अंतिम वर्ष में होता, अंतिम मतलब टाइम पीरियड में, ये ऐसा कुछ नहीं बोला। अब आठ का बोला तो आठ की पावर कितनी होगी, तीन। ये यहाँ पर जो भी यहाँ पर लिखा वो बेस यहाँ पर सेम बना लो, और जो पावर आती है तीन का वो वर्ष में गुणा कर दो, आंसर आ गया इक्कीस। हमेशा याद रखो, कुछ भी हो सकता है, ये ये जो यहाँ पर होगा ना वही बेस यहाँ पर होना चाहिए, और पावर में जो भी है पहले वाले के टाइम में गुणा कर दो। अगला सवाल, एक कार इतनी की चाल से इतनी यात्रा करती है, फिर इतनी यात्रा करती है, पूरी यात्रा की कार की औसत चाल बतानी। अब देखो 200 किलोमीटर यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, डिस्टेंस कांस्टेंट हो गई। जब डिस्टेंस कांस्टेंट होती है तो एवरेज स्पीड का फार्मूला होता है टू एक्स वाई अपॉन में एक्स प्लस वाई। कब? जब हमको केवल दो स्पीड दी जाए, तो दो गुणे में पचास गुणे में अस्सी बटे में हो गया एक सौ तीस, तो जीरो से जीरो चला गया, आठ पन्ने चालीस दूनी अस्सी बटे में तेरह हो गया, तेरह छक अठहत्तर हो गया, बचा कितना है तेरह छक अठहत्तर, दो बचा, तेरह एकम तेरह, आंसर। अगला सवाल, प्रवीण जोया को दस परसेंट की हानि पर एक स्टडी टेबल बेचता है और जोया उसी स्टडी टेबल को आदर्श को इतने के लाभ पर, यदि आदर्श ने स्टडी टेबल को इतने में खरीदी तो प्रवीण के लिए स्टडी टेबल का मूल्य क्या है? बाईस सौ पचास बटे में एक सौ पच्चीस बटे में नब्बे, ठीक है, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस ने में दो सौ पच्चीस, ये इससे कैंसिल, ऊपर दुनिया भर के जीरो रहे होंगे तो आंसर आ गया हमारा दो हजार। ठीक है, बस आपको जितना भाई हमें क्या जीरो वगैरह से मतलब है, प्रवीण का मूल्य ये रहा, दस परसेंट खाने का मतलब ये हो गया, और ये एक सौ पच्चीस बटे में सौ हो गया, बराबर में हो गया बाईस सौ पचास। इसको सॉल्व करना था। अगला सवाल, एक चोर ने एक पुलिसकर्मी को इतनी मीटर की दूरी से देखकर 12 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से दौड़ना शुरू किया। पुलिसकर्मी इतनी की चाल से दौड़ उसका पीछा किया और चोर पकड़ लिया गया। चोर द्वारा तय की गई दूरी। अभी इस टाइप का सवाल किया, आप कोशिश करना ओरल बनाने की, यानी कि एक बराबर तीन सौ दिया गया था, बारह बराबर हमको निकालना था, आंसर आ गया छत्तीस सौ मीटर। भाई अभी बताया था टाइम कांस्टेंट हो गया तो स्पीड का रेशियो क्या बारह तेरह हो गया, तो डिस्टेंस का रेशियो भी सेम हो जाएगा। हमारे हिसाब से डिस्टेंस में डिफरेंस एक का है, क्वेश्चन में तीन सौ दिया गया था, चोर का क्या है बारह है, तो बारह बराबर कितना हो गया छत्तीस सौ। अगला सवाल, सुरेश अपनी आय का बीस परसेंट बचा सकता है, लेकिन चार साल बाद उसकी आय में चालीस परसेंट की वृद्धि होती है, तब भी वह पहले जितनी ही धनराशि बचा सकता है, उसके व्यय में हुई प्रतिशत वृद्धि बता। देखो आय अगर सौ है तो बीस परसेंट बचाता है तो अस्सी खर्च करता है ना, यानी कि बीस से कम बीस, बीस चौको अस्सी, बीस पंजे सौ हो गया। ये इनकम हो गई और ये हमारी सेविंग हो गई और ये हमारी एक्सपेंडिचर हो गया। अब यहाँ पर देखो कह रहा था चार साल बाद क्या हुआ, चालीस परसेंट की वृद्धि हुई आय में, तो ठीक है, ठीक है। सेविंग में कोई वृद्धि नहीं हुई है, यानी कि क्या कह रहा था उतनी ही बचा पा रहा है, यानी कि इसको ऐसे ही छोड़ दो। अब इसका हमसे पूछा गया था, यानी कि अब क्या करते हैं इनका गुणा कर लो, दो सौ हो गया प्लस में जीरो प्लस में फोर एक्स हो गया, सॉरी यहाँ पर बराबर लगाओ, ठीक है। अब यहाँ पर फोर एक्स बराबर दो सौ हो गया, यानी कि एक्स बराबर क्या आ गया चार पंजे बीस, यानी कि प्लस का आया तो ये इतनी वृद्धि हुई, माइनस का आता तो लॉस होता। इस सवाल को इसी तरीके से किया करो, बहुत जल्दी हो जाता है। अगला सवाल, त्रिभुज की भुजाएं ये दी गई थी, तीनों भुजाओं के मध्य बिंदु को जोड़ने से बने त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा। अब भाई देखो अगर हम ये देखते कि पूरे का क्या है, चलो पहले तो ऐसे ही समझा दें, पाँच बारह और ये तेरह, ये मध्य बिंदु हो गया इधर बना, ये मध्य बिंदु इधर बना, ये मध्य बिंदु इधर बना, यानी कि ये त्रिभुज बन गया हमारा। अब यहाँ पर एक चीज बताओ, जब ये मध्य बिंदु है तो ये पैरेलल पैरेलल त्रिभुज हो जाएंगे, यानी कि सॉरी सिमिलर ट्रायंगल हो जाएंगे, तो ये कितनी आ जाएगी तेरह बटे में दो आ जाएगी, तो ये कितनी आ जाएगी बारह बटे में दो आ जाएगी, ये कितनी आ जाएगी पांच बटे में दो आ जाएगी, सभी आधी हो जाएंगी। अब एक चीज बताओ, अगर ये बताओ अभी भी ये ट्रिपलेट है ना भाई, सभी में बराबर बराबर डिवाइड हुआ है, तो ऐसा तो है नहीं ट्रिपलेट खत्म हो गया, तो एक बटे में दो, बारह बटे में दो, गुणे में पांच बटे में दो हो गया, तो चार तिया बारह हो गया, यानी कि पंद्रह बटे में दो हो गया। आंसर क्या आ गया दो सत्ते चौदह और एक पंद्रह बटे में दो आ गया। अगर हम इसको डायरेक्ट करते एक बटे में दो, पांच गुणे में बारह हो गया, तो दो छक्के कितना हो गया बारह, छह पंजे कितना हो गया तीस हो गया, कितना हुआ तीस। अब एरिया है ना वो एक बटे में इसका चार हो जाएगा, ये हमेशा ध्यान रखो। अगर अर्ध कह दे, आधा बोल दे, यानी कि मध्य बिंदुओं का बोल दे, तो हमेशा क्या होगा चार से डिवाइड होगा, ठीक है। चलो अब समझ गए ना ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर देखो ये चार ये यहाँ से निकल के आ गया, इसलिए हो रहा है और कोई रीजन नहीं है। अगला सवाल।
एबीसी अलग अलग काम करते हुए इतने दिनों में पूरा करते हैं, यदि वे साथ मिलकर काम करते तो काम कितने दिनों में पूरा हो जाता। ग्यारह और पचपन का अगर एलसीएम लोगे तो पचपन आ जाएगा, और बीस से पांच तो चला गया पचपन में, लेकिन चार रह गया, तो चार पंजे बीस, चार पंजे बीस, तो बाईस टोटल वर्क आ गया एलसीएम लेने पर। अब इसकी इफिशियंसी कितनी हो गई, बीस हो गई, इसकी इफिशियंसी कितनी हो गई, ग्यारह हो गई, इनकी कितनी हो गई, चार पंजे बीस, यानी कि इतनी हो गई, यानी कि दो सौ बीस बटे में हो गया चार एक पाँच और दो एक तीन, पाँच सत्ते पैंतीस हो गया, पाँच चौकू बीस हो गया, पाँच चौकू बीस हो गया, सात छक्का बयालीस, दो बटे में सात आंसर। अब आपको इसी तरीके से लिखना, अगर आप ऐसे लिखोगे ना तो टाइम चला जाएगा आपको बहुत ज़्यादा, तो इतना नहीं, जितना शॉर्ट कर सकते हो उतना करो, कर, करो बेसिक से ही, लेकिन स्टेप्स कटिंग करना शुरू करो, फिर इनको जोड़कर आप भाग करोगे तो टाइम जाएगा। गणित में सभी पांच छात्रों द्वारा प्राप्त औसत अंक कितने हैं। सबसे पहले तो गणित है, पहले तो ये देख ले दिया क्या गया है। तालिका में पांच अलग अलग विषयों में पांच छात्रों द्वारा प्राप्त अंकों का परसेंटेज दिया गया था, और परसेंटेज दिया गया था अधिकतम अंक क्या थे, सौ थे, तो ज्यादा फर्क फर्क ही नहीं पड़ना कुछ, तो डायरेक्ट जोड़कर भाग कर लो। तो आठ से चौदह, चौदह और सात इक्कीस हो गया, इक्कीस में उनतीस हो गया, नौ सात सोलह यानी कि छत्तीस हो गया, कितने थे यानी कि पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस हो गया, पाँच दूनी दस हो गया, आंसर आ गया। ठीक है, अब ये जीरो भी था, पॉइंट का मत सोचना कि पॉइंट आ रहा है, पॉइंट कहाँ चला गया, जीरो तो लिखा ही नहीं ना। यदि एक व्यक्ति 12 की चाल से स्थान पर 18 की अच्छा इतनी चाल कर दी तो वह 24 किलोमीटर अधिक चलता है, इसके द्वारा तय की गई वास्तविक दूरी क्या है। देखो दोनों कंडीशन में टाइम तो कांस्टेंट हो गया, बस डिस्टेंस ज्यादा चल रहा है उससे क्या मतलब है, तो 12 18 हो गया, डिस्टेंस का भी रेशियो ये स्पीड का हो गया, डिस्टेंस का भी सेम रहेगा। हमारे हिसाब से कितना अधिक चल रहा भाई क्वेश्चन में 24, उसके द्वारा तय की गई वास्तविक दूरी कितनी है, वास्तविक दूरी तो ये थी ना, तो दो गुना कर देंगे 48। अगला सवाल, साधारण ब्याज पर 800 की धनराशि तीन वर्ष में इतनी हो जाती है, यदि ब्याज दर में तीन परसेंट की वृद्धि की जाती तो धनराशि क्या होगी। साधारण ब्याज की बात है भाई, रेट में तीन परसेंट की वृद्धि कर देते तो इतना ही और ज्यादा मिल जाता, और क्या होता, आठ तिया चौबीस तिया बहत्तर मिल जाता है। अब ये बहत्तर इसी में जोड़ दो तो दो हो गया, सात चार ग्यारह हो गया आंसर। अगला सवाल, मोहित, नीतू और सोमा एक काम को इतने इतने में कर सकते हैं, यदि वे बारी बारी एक दिन छोड़कर काम करते हैं, मोहित पहले दिन काम शुरू करता है और नीतू दूसरे दिन, मोहित नीतू और फिर सोमा, तो कह रहा था मोहित चौथे दिन काम कितने दिनों में पूरा होगा, पाँच छः आठ, इनका एलसीएम देखो छः और आठ का अगर एलसीएम लोगे तो चौबीस आ जाएगा और फिर पाँच का गुणा करेंगे तो एक सौ बीस हो गया। तो मोहित, नीतू और सोमा, तो मोहित की अगर एफिशिएंसी लिखेंगे तो पाँच दूनी दस, पाँच चौको बीस, और इसकी लिखेंगे नीतू की तो छः दूनी बारह हो गया, और सोमा की लिखेंगे तो पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस हो गया। अब यहाँ पर लिख लो चौबीस, बीस और पंद्रह।
तीन दिन में कितना काम हो रहा था, नौ, दो दो चार एक पाँच, उनसठ काम हो रहा था थ्री डेज में। अब 120 के पास पहुंचना है तो दो गुना कर ले इसका, तो दो गुना कर लेंगे, दो में अट्ठारह हो गया, दो पंजे दस एक ग्यारह हो गया, और इसका भी दो गुना कर देंगे, यानी कि 118 काम हो गया किसने, कितने दिन में, सिक्स डेज में। यानी कि काम बचा कितना है भाई, दो काम बचा है। अब पूरा सर्किल एक बार घूम चुका है, अब किसका नंबर से आ जाएगा, फिर से भाई साहब कौन आ जाएंगे, मोहित। यानी कि सिक्स डेज ये थे तो सिक्स प्लस का ये दो काम मोहित करेगा आके, तो दो एकम दो, दो दूनी चार हो गया, यानी कि छह से एक बटे में बारह आंसर। अगला सवाल, एक वस्तु को इतने में बेचने पर गीता को 12% की हानि होती है, 12% का लाभ अर्जित करने के लिए उसे किस मूल्य पर बेचना चाहिए? तो 88 बराबर दिया गया था 5280, हमसे 112 बराबर पूछा था, तो इधर करेंगे तो चार दूनी आठ, या तो आठ से ही काट लें, ठीक है, आठ एकम आठ, आठ एकम आठ, आठ एकम आठ, आठ चौक बत्तीस, ग्यारह चौक चौवालीस, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी हो गया, जीरो चौदह अट्ठे एक सौ बारह हो गया, हासिल लगा ग्यारह, चौदह चौक छप्पन और ग्यारह सड़सठ आंसर। ये तो पता है ना भाई सौ है, हानि होगी तो अट्ठासी होगी, प्रॉफिट होगा तो एक सौ बारह होगा। इसका मान दिया गया तो ये निकालना था। अगला सवाल, एक टी शर्ट का मूल्य 450 है और एक जीन्स का मूल्य इतना है। आप टी शर्ट, आप तीन टी शर्ट और दो जीन्स खरीदते हैं तो प्रत्येक कपड़े का औसत मूल्य क्या होगा? देखो साढ़े चार सौ था और कितनी टी शर्ट खरीदी, तीन टी शर्ट गुणे में तीन प्लस का सोलह सौ पचास गुणे में दो, और टोटल कितने आइटम हो गए, तीन दो पाँच हो गए, तो पाँच ने पैंतालीस हो गया, पाँच दूनी दस हो गए, पाँच तिया पंद्रह होगा, पाँच तिया पंद्रह जीरो हो गया, दो सौ सत्तर प्लस का छः सौ साठ जीरो हो गया, सात छः तेरह हो गया, हासिल लगा एक हो गया, छः तीन नौ आंसर। अगला सवाल, लंबवृत्तीय शंकु की ऊंचाई इतनी है, इसके आधार का व्यास इतना है, लंबवृत्तीय शंकु का क्रमशः वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल हमें निकालना है। अब ऑप्शन में देख लो, कोई ऑप्शन ऐसा तो नहीं कि ऐसा हो कि सेम हो रहा हो, तब उस पर काम नहीं करेंगे। यहाँ पर तो सभी अलग थे तो हम इसी पे काम कर लेते हैं। क्या निकालना था, वृत्तीय शंकु का वक्रीय पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो क्या होता है, पाई आर एल होता है, यानी कि बाईस बटे में सात, आर का मान हो गया तीस बटे में दो, एल का मान कितना हो जाएगा भाई, ये तो रेडियस हो गई पंद्रह, हाइट हो गई बीस, एल कितना हो जाएगा, पाँच तीन पंद्रह, पाँच चौको बीस, पचम पच्चीस हो जाएगा, ट्रिपलेट बना दिया, गुणे में पच्चीस हो गया, तो ये तो यहाँ पर ग्यारह आ गया। अब यहाँ पर क्या करेंगे, अच्छा पाई को नहीं काटा है, चलो फिर तो यहाँ से छोड़ दो, ये पाई का आ गया यहाँ पर, ये पंद्रह हो जाएगा, तो पंद्रह पना पचहत्तर, पंद्रह दूनी तीस और सैंतीस आंसर। अगला सवाल, तीन अंकों की वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे पांच में जोड़ने पर बारह, चौदह और अठारह से पूर्णतः विभाज्य हो जाती है। यानी कि पांच में जोड़ने पर जोड़ देते हैं, टू फोर फाइव हो गया, इसमें जोड़ देंगे तो टू थ्री जीरो हो गया, इसमें जोड़ देंगे तो टू सात पाँच बारह यानी कि पाँच सौ बावन, सॉरी दो सौ बावन।
और ये हो गया दो सौ पचास। अब देखो तीन से डिविजिबल हो, नौ से भी डिविजिबल हो, पाँच चार नौ दो ग्यारह, नौ से नहीं है, नौ से नहीं है, ये हो रही है, ये भी नहीं है, आंसर एक आ गया। अगला सवाल, 2006 से 2009 के सभी वर्षों में नामांकित लड़के और लड़कियों की कुल संख्या का अनुपात बताइए। देखो 6 से लेके 9 तक की बात कर रहा था, यानी कि लड़के और लड़कियां, ये रही गर्ल्स और ये रहे बॉय, सभी को जोड़ना पड़ेगा, तो पाँच चार नौ हो गया, ये कहाँ होगा, ये नहीं होगा लड़कों में, ठीक है, ये होगा छः चार दस, दस सात सत्रह, सत्रह और आठ पच्चीस सौ हो गया, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे तो ये तीन सौ था, ये कितना था छः सौ, नौ सौ हो गया, नौ पाँच चौदह सौ हो गया, चौदह छः बीस हो गया, दो हजार हो गया, कैंसिल आउट हो गया, पचम पच्चीस, पाँचों को बीस, आसान था। अगला सवाल, किसी घन का भार उसके आयतन और उसके घनत्व के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती है। पहले घन और दूसरे घन के पदार्थों के घनत्व का अनुपात इतना है। यदि पहले घन का भार दूसरे घन के भार का चार गुना है, पहले घन और दूसरे घन घन के किनारों का अनुपात क्या होगा, यानी कि साइड का रेशियो। तो वो कह रहा था वेट के किसके अनुक्रमानुपाती है, यानी कि उसके वॉल्यूम और उसके घनत्व यानी कि डेंसिटी के, ठीक है। पहले घन और दूसरे घन के पदार्थों का घनत्व का अनुपात यानी कि D1 और अपॉन में D2 बराबर में सत्ताईस बटे में सोलह है। तो कह रहा था पहले घन का भार दूसरे घन के भार यानी कि W1 और W2 दूसरे घन के भार का चार गुना है, ठीक है। तो कह रहा था पहले घन और दूसरे घन के किनारों का अनुपात। अब यहाँ पर देखो ये W आ गया, यानी कि अगर हम यहाँ पर लिख दे W बरा, बराबर में तो एक कांस्टेंट मानना पड़ता B इंटू में D। अब यहाँ पर देखो अगर हम लिखेंगे तो W1 B1 और D1 हो गया, अगर W2 लिखेंगे तो बराबर में K B2 D2 हो गया, क्योंकि दो कंडीशन हमको दी गई थी। अब अगर दोनों कंडीशन में हम इसको अगर डिवाइड करते तो ये के से तो के कैंसिल आउट हो जाता, कांस्टेंट तो सेम रहता। तो यहाँ पर W1 upon W2 दिया चार बटे में एक, B1 upon में B2 into में D1 upon D2 सत्ताईस बटे में सोलह दिया, तो यानी कि चौंसठ बटे में सत्ताईस ये हो गया B1 upon में B2 हो गया। अब ये B1 upon B2 होता क्या है, साइड का क्यूब होता है, यानी कि A1 upon में A2 का होल क्यूब लिख सकते हैं वॉल्यूम। भाई घन का आयतन क्या होता है, साइड का क्यूब, यानी कि अगर हम लिखते तो चार बटे में तीन ए वन अपॉन में ए टू हमारा आंसर आ जाता। अगला सवाल, निम्नलिखित दो संख्यात्मक व्यंजकों की तुलना करने पर हमें ज्ञात होता है कि, सबसे पहले तो इनको सिंप्लीफाई कर लो भाई, यहाँ पर लिखा दो दूनी चार और एक पाँच बटे में दो, गुणे में करेंगे तीन बटे में पाँच, कैंसिल आउट हो गया। फिर यहाँ पर करेंगे तो नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह और सात पच्चीस बटे में नौ की पावर क्या हो गया तीन बटे में दो हो गया, यानी कि लिख सकते हैं पाँच बटे में तीन की पावर दो गुणे में तीन बटे में दो, यानी कि यहाँ पर आ गया पाँच बटे में तीन की पावर तीन। दूसरी कंडीशन में ये लिखा तो पाँच से पाँच ये कैंसिल आउट, फिर पाँच तीन एकम तीन दो पाँच बटे में तीन की पावर तीन हो गई। तो दोनों कंडीशन में क्या हो गए, दोनों इक्वेट हो गए। अगला सवाल, 500 प्रति किलोग्राम वाले काफ़ी पाउडर को इतने रुपए प्रति किलोग्राम वाले काफ़ी पाउडर के साथ किस अनुपात में मिलाया जाए ताकि 600, भाई इनका इनका डिफरेंस 100 हो गया, इनका इनका डिफरेंस जीरो पाँच हो गया, आंसर आ गया। समझ रहे ना? नहीं समझे? समझ गए होगे, इतना आसान सवाल है, इसके लिए इस तरीके से मैंने कर दिया था। ये डेढ़ सौ हो गया, ये यहाँ से करेंगे तो ये सौ हो गया, जीरो से जीरो, पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूनी दस। अगला सवाल, टेनिस, फुटबॉल और क्रिकेट पर मिलाकर कुल व्यय गोल्फ, तैराकी और फुटबॉल पर मिलाकर कुल व्यय से कितना परसेंट अधिक या कम है? देखो क्वेश्चन तो और भी था, लेकिन क्लियर दिखने के लिए मैंने बाकी सब हटा दिया, जो जरूरी था वही रखा। तो टेनिस, फुटबॉल और क्रिकेट पर मिलाकर, देखो टेनिस ये रहा, फुटबॉल हमारा ये रहा, और क्या था एक क्रिकेट, क्रिकेट कहाँ है भाई, ये रहा, यानी कि पिचासी, सत्तर और ये हो गया साठ। दूसरी कंडीशन में गोल्फ हो गया, तैराकी हो गई और बास्केटबॉल हो गया, यानी कि बचे हुए सारे हो गए। तो यहाँ पर अड़तालीस हो गया, पैंतालीस हो गया और बावन हो गया। आठ पाँच तेरह, तेरह और दो पंद्रह हो गया, पाँच पाँच दस चार चौदह हो गया, इधर करेंगे पाँच हो गया, सात छः तेरह और आठ इक्कीस हो गया। अब वो कह रहा था कि मिलाकर कुल व्यय से कितना परसेंट अधिक है, तो कितना अधिक हो रहा है ये वाला जीरो हो रहा, ग्यारह से चार गया तो सात हो गया, सत्तर अधिक है किससे, एक सौ पैंतालीस से, गुणे में सौ कर देंगे तो ये कटना तो है नहीं, तो पाँच दूनी दस, पाँच ने पैंतालीस, पाँच दूनी दस हो गया, यानी कि चौदह सौ बटे में उनतीस आ गया। अब ऑप्शन का सहारा लो, देखो सबसे पहली बात है अधिक हो रहा था, कम तो हो नहीं रहा था, तो ये तो हटा दो, ठीक है, अधिक होगा। अब शुरू में दो लिखा है, चार लिखा है, अगर दो बार है यहाँ पर सबसे पहले सबसे बड़ा चेक करेंगे, उनतीस गुणे में चार किया, चार ने छत्तीस, चार दूनी आठ और तीन ग्यारह हो गया, एक सौ सोलह एक सौ चालीस से छोटा आ गया, आंसर लगा दो, ठीक है। सबसे पहले सबसे बड़ा ही चेक करते हैं, क्योंकि उसका रीजन होता है, अगर आपने छोटा चेक कर लिया तो हो सकता है बड़ा बड़ा भी डिवाइड हो जाए, ठीक है, तो इसलिए सबसे पहले बड़ा कर लो, अगर बड़ा डिवाइड हो गया तो छोटे को चेक करने की जरूरत नहीं है। अगला सवाल, स्मिता पीयू से तेज है, स्मिता और पीयू प्रत्येक 48 किलोमीटर चलते हैं, उनकी चालों का योग इतना है और उनके द्वारा लिए गए समय का योग अट्ठाईस घंटे है, स्मिता की चाल कितनी होगी? अब देखो दोनों 48 और 48 जा रहे थे, ये S1 हो गया और इधर S2 और बराबर में टोटल टाइम 28 हो गया। सबसे बढ़िया तरीका है ऑप्शन, ऑप्शन से लो, आपका आसानी से आंसर आ जाएगा, जो भी 48 को काट पा रहा हो। अब बाकी क्या करेंगे, 48 यहाँ से ले लिया और S1 और S2 ले लिया हमने एलसीएम, तो S2 plus का S1 बराबर में हो गया 28, यानी कि 48 गुणे में 14 बटे में हो गया S1 S2 बराबर में 28, यानी कि 14 दूनी 28 हो गया, S1 और S2 बराबर में क्या हो गया, 24 हो गया। अब यहाँ पर भी आप क्या सोचोगे, यही सोच पाओगे कि भाई यहाँ पर भी गुणा करके करना है।
सॉरी ऑप्शन से ही करना है तो वही चीज़ बेटर भी रहेगी। ये चौदह दिया था और एस वन एस टू आपको चौबीस दिया गया था, ठीक है। अब यहाँ से हमारा काम बनता है कि S two S one minus का एस टू निकालें, तो क्या करेंगे, इसका होल स्क्वायर बराबर में लिखेंगे S one plus S two का होल स्क्वायर, ठीक है, माइनस में फोर एस वन और एस टू हो गया। अब इसके सब इसमें सबके मान रखने पड़ेंगे, तो यहाँ पर मान रख देते हैं S one minus S two का होल स्क्वायर बराबर में चौदह चौदह हम एक सौ छियानवे माइनस का चौबीस चौकू छियानवे बराबर में आ गया सौ, यानी कि एस वन माइनस का एस टू बराबर क्या आ गया, दस आ गया। अब आपको पता लग गया कि एस वन प्लस का एस टू बराबर में क्या था, चौदह था, एस वन माइनस का एस टू बराबर में क्या था, दस था। तो एस वन बराबर में दोनों को जोड़कर दो का भाग कर देंगे तो आंसर आ गया बारह, ठीक है। तो आप जितनी मेहनत करना चाहते हो वो आपके ऊपर है कि ऑप्शंस का सहारा लेके करोगे कि पूरा सोल्यूशन करोगे। अगला सवाल, तीस आदमी एक काम को दस दिनों में पूरा कर सकते हैं। उन्होंने काम करना शुरू किया और छह दिनों के बाद दस और आदमी उनके साथ शामिल हो गए। कुल काम कितने दिनों में पूरा होगा? तो देखो छह दिनों के बाद हो रहा है, यानी कि छह दिन का काम हो चुका था, तो बचा कितने, चार दिन का काम था भाई, दस दिन का टोटल था, छह दिन का काम हो चुका है। उसके बाद दस आदमी और आ गए, यानी कि आदमी हो गए चालीस। तो एक्स से करेंगे ये जीरो से जीरो, चार से चार चला गया, यानी कि ये कितने दिन में शेष काम हुआ, तीन दिन में, और छह दिन ये थे, टोटल कै दिन हो गए, नौ। अगला सवाल, 5.5% वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर चार वर्षों में इतनी हो जाती है धनराशि बताना। भाई देखो प्रिंसिपल अगर 100 है, रेट आपको 5.5% दी गई है, टाइम आपको चार दिया गया है, तो ब्याज कितना आएगा, चार पंजे बीस, चार पंजे बीस और दो बाईस हो गया। इसको जोड़ेंगे तो टोटल अमाउंट कितना हो गया, 122 हो गया। हमारे हिसाब से 122 क्वेश्चन में 7503, हमें निकालना क्या है, धनराशि यानी कि 100 का मान। तो यहाँ से करेंगे दो छक्के बारह, दो एकम दो हो गया, दो पंजे दस हो गया। अब यहाँ पर देखो ऐसे तो नॉर्मल बात बनेगी नहीं, यानी कि इकसठ एकम इकसठ हो गया, बचा कितना है, पाँच से एक गया चार, सात से छः गया एक, जीरो हो गया। अब दो बार करेंगे तो 120 यानी कि इकसठ गुणे में दो किया, यानी कि दो बार भाग जाएगा, दो एकम दो, दो छक्के बारह, यानी कि एक सौ बाईस इससे हम हटा देंगे तो दस से दो गया आठ, अठारह आ गया, बचा कितना एक सौ तिरासी, यानी कि तीन बार और चला जाएगा, ठीक है। जीरो पाँच तीन पंद्रह हो गया, बारह पंजे साठ और एक इकसठ। अगला सवाल, चतुर्थ समानुपाती हमने आपको बताया था, इन दोनों का गुणा कर दो, इससे भाग कर दो, यानी कि तीन की पावर बारह गुणे में चार की पावर बारह हो गई। यहाँ पर लिख सकते हैं तीन की पावर पैंतीस गुणे में चार की पावर पैंतीस। इसको हमने क्या किया, अलग अलग लिख लिया है, बाकी क्या बचा है, कैलकुलेशन करना बचा है, यानी कि ये तीन का पावर पैंतीस है, ये चार का पावर पैंतीस है। ऊपर जब हम लेके जाएंगे तो ये बन जाएगा चार की पावर, अच्छा सेम से ही घटा रहे हैं ना, चलो कोई बात नहीं। तो यहाँ पर इस तरीके से लिख लो, बारह की पावर बारह और नीचे हो जाएगा बारह की पावर पैंतीस, अब ज़्यादा सही रहेगा। ऊपर जाएगा तो माइनस की पावर बन जाएगी, तो बारह माइनस का पैंतीस हो गया, पाँच से दो गया तीन हो गया, तीन से एक गया दो, माइनस का हो गया बारह की पावर, ठीक है। अगला सवाल, एक आदमी अपने घर से एक सब्जी बाजार इतनी की चाल से जाता है और इतनी की चाल से वापस आता है, पूरी यात्रा में उसे इतने का समय लगता है, तो उसके घर से सब्जी बाजार की दूरी क्या है? यानी कि एक चीज देखो, डिस्टेंस तो कांस्टेंट हो गई, तो स्पीड का रेशियो पंद्रह और दस हो गया, ठीक है, डिस्टेंस का रेशियो भी यही रहता, अगर टाइम का लिखते तो क्या हो जाता, अपोजिट हो जाता। हमारे हिसाब से टोटल टाइम कितना लगा, पच्चीस लगा। क्वेश्चन में कितना लगा, दो घंटे तीस मिनट को चेंज करेंगे तो तीस दूनी साठ हो गया, यानी कि पाँच बटे दो घंटे लगे, तो पाँच बटे दो घंटे हो गए। अब सब्जी का ये पूछा है कि दूरी कितनी है, तो अगर हम डिस्टेंस निकालेंगे तो एस इंटू टी करना पड़ेगा, यानी कि यही तो दिया गया था पंद्रह गुणे में दस, इसी का मान निकालना था। पंद्रह गुणे में दस बराबर में क्या होगा, पाँच बटे में दो गुणे में पच्चीस गुणे में डेढ़ सौ हो गया, तो पच्चीस छक्का डेढ़ सौ हो गया, छह पंजे तीस, यानी कि कहने का मतलब पंद्रह किलोमीटर आंसर। अगला सवाल, यदि चक्रवृद्धि ब्याज बारह परसेंट वार्षिक दर से अर्धवार्षिक रूप से देय है तो एक वर्ष के बाद इतनी की राशि पर देय कितनी होगी? तो एक वर्ष का पूछा गया है, अर्धवार्षिक का मतलब है एक साल में छह छह महीने की दो स्लैब, यानी कि अल्टीमेटली टाइम ये हो गया, और रेट आधी हो जाएगी छह परसेंट। अब दो साल का अगर इफेक्टिव हमें रेट निकालनी हो तो फार्मूला होता है ये, यानी कि छः छः बारह हो गया, यानी कि बारह दशमलव तीन छः परसेंट डायरेक्ट हम लिख सकते हैं। अब हमें यही निकालना था, one five one two five double zero का seven to sorry one two है ना, छः छः बारह, बारह दशमलव तीन छः परसेंट, ठीक है। पॉइंट हटाएंगे तो दो जीरो और आ जाएंगे। अच्छा, हमसे अमाउंट पूछा गया था, तो एक चीज देखो, ये जो हमने टोटल सॉल्व किया वो हंड्रेड पर ही करते हैं, ये तो ब्याज का आ गया, यानी कि ये अगर करते तो ये क्या बन जाता हमारा अमाउंट बन जाता। तो यहाँ पर एक और बढ़ा लो, जीरो जीरो पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौको सौ हो गया, चार दूनी आठ हो गया, बचा तीन, चार अट्ठे बत्तीस, जीरो चार नेम छत्तीस, पाँच नेम पैंतालीस, पाँच अट्ठे चालीस, पाँच दूनी दस और चार चौदह आंसर। अगला सवाल, अब एबीसी का रेशियो पूछा गया था तो डायरेक्ट लिख दें क्या? हाँ डायरेक्ट लिख सकते हैं, क्योंकि अगर एक्स एक्स बनाओगे तो यहाँ पर भी एक्स स्क्वायर, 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 कॉमन लेके वो कट ही जाना है, तो हम डायरेक्ट मान रखते हैं। तीन त्रिका नौ प्लस में चार चौकू सोलह, नीचे किया सी स्क्वायर पचम पच्चीस माइनस का चार चौकू सोलह और पूरे में रूट है, यानी कि सोलह और नौ पच्चीस हो गया, इधर नौ हो गया, यानी कि आंसर क्या आ गया पाँच बटे में तीन। अगला सवाल, यदि हानि विक्रय मूल्य का इतना है तो हानि परसेंटेज बताइए। देखो विक्रय मूल्य आठ है, हानि हमारे पास एक है, तो अगर कॉस्ट प्राइस लिखोगे तो क्या लिखोगे, सेलिंग प्राइस प्लस का लॉस लिखोगे, यानी कि आठ प्लस का एक क्या हो गया, नौ रुपया हो गया हमारा लॉस, यानी कि एक का लॉस हुआ किस पर, नौ पर, गुणे में सौ हो गया, आंसर आ गया ग्यारह से एक बटे में नौ परसेंट। अगला सवाल, एक कारखाने का मालिक उसके द्वारा निर्मित उत्पाद पर बारह परसेंट अर्जित करता है, दुकानदार उसी वस्तु पर दस परसेंट का लाभ अर्जित करता है। यदि दुकानदार उत्पाद को इतने में बेचता है तो कारखाने के मालिक के लिए उत्पाद का क्रय मूल्य क्या है?
तो देखो भाई nine eight point five six upon में हो गया एक सौ दस और अपॉन में हो गया एक सौ बारह, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी हो गया, दस बच गया, ग्यारह नेवन निन्यानवे, ग्यारह छक्का छियासठ हो गया। इधर करेंगे तो चार दूनी आठ, चार अट्ठे बत्तीस हो गया। इधर करेंगे तो चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, चार चौकू सोलह हो गया, चार सत्ते अट्ठाईस हो गया, चार पंजे बीस, चार छंग चौबीस, सात अट्ठे छप्पन हो गया। आठ आ रहा है किसी में, आंसर लगा दो। अब ऑप्शन ही वो ऐसे देता, मैं क्या करूं, अगर इस तरीके से लिख के दे तो हम पूरी कैलकुलेशन करेंगे, ठीक है। अब उसका कुछ मूल्य ये रहा होगा, ये प्रॉफिट हमने यहाँ से ले लिया और ये प्रॉफिट हमने यहाँ से ले लिया, बराबर में इसका 98.56। अगला सवाल, कितने छात्रों ने 125 से अधिक अंक प्राप्त किए? तो यहाँ पर करेंगे, पहले तो ये देख लो, इसको देखो एक छात्र दिया गया है, यहाँ पर रेंज दी गई 125 से 130 के बीच। अब यहाँ पर क्या हो सकता है, ये एक होगा ना, वो हो सकता है 125 ही लेके आया हो, ठीक है, तो उससे ज्यादा लेना पड़ेगा। और फिर यहाँ पर देखो, तभी इसको छोड़कर देखेंगे, तीन दो पाँच, आठ पाँच तेरह, तेरह और पाँच, तेरह पाँच अठारह, चार बाईस और एक तेईस हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। और वैसे अगर देखते तो चौबीस आप लोग करते, अगर सब मिला लेते तब भी आपको ऑप्शन में एक सबसे बड़ा क्या मिलता, तेईस ही मिलता, तो लक वे लक बेस्ड था कि आप सही कर लेते। वैसे ये चीज़ ध्यान रखना, रेंज दी जाए तो आपको लोअर लिमिट और जो हायर लिमिट होगी दोनों को आपको सोच के चलना पड़ेगा, ठीक है। व्यंजन का मान बताना भाई, सबसे पहले डिवाइड तीन दूनी छः हो गया, चार दूनी आठ हो गया, डिफरेंस करेंगे तो उन्नीस हो गया, प्लस का अठारह हो गया, बटे में चार दूनी आठ हो गया, आठ दूनी सोलह हो गया, सोलह और दो अठारह हो गया, चौदह से आठ गया तो छः हो गया, और इधर सात से एक गया तो छः हो गया, यानी कि सैंतीस बटे में छियासठ आंसर, छियासठ मिल ही गया था। अगला सवाल, टू टू एट मीटर लंबी एक रेलगाड़ी इतनी की चाल से चल रही है, रेलगाड़ी जिस दिशा में जा रही है उसी दिशा में सत्रह की चाल से दौड़ रहे व्यक्ति को पार करने में रेलगाड़ी को कितना समय लगेगा? यानी कि रेलगाड़ी अपनी ही डिस्टेंस पार करेगी, यानी कि अपनी ही लंबाई, और दोनों दिशा में चल रहे थे तो स्पीड क्या होगी, घट जाएगी। 125 से 17 हम माइनस कर देंगे तो 15 से 7 गया 8 हो गया, यानी कि 108 आ गया। ये किलोमीटर प्रति घंटा 5 18 ऊपर चला गया, अठारह छक्के एक सौ आठ हो गया, छः तिया अठारह हो गया, छः अट्ठे अड़तालीस हो गया, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच छक्के तीस। अगला सवाल, दो संख्याओं का अनुपात इतना है, इन दोनों संख्याओं का योग इतना है, तो लघुत्तम समावर्त बताना है। देखो चार तीन सात हो गया, अब यहाँ पर देखेंगे तो ये योग आ रहा है, यानी कि दस गुना हो रहा था, यानी कि जीरो तो ऑप्शन में आना ही चाहिए था, उसके अलावा एलसीएम आ ही नहीं सकता। अगला सवाल, एरिन अकेले किसी काम को छह दिनों में कर सकते हैं, ठीक है, सेल्वी आठ दिनों में, एरिन और एलवी इतने में यह काम हाथ में लिया, केव, केविन की मदद से तीन दिनों में काम पूरा हुआ, केविन को कितनी धनराशि मिली, यानी कि एरिन था, फिर सेल्बी था, फिर एरन, सेल्बी और केविन तीनों हो गए। यहाँ पर छः आठ और तीन हो गया, एलसीएम चौबीस हो गया, छः चौक चौबीस, आठ तीन चौबीस, तीन अट्ठे चौबीस हो गया, यानी कि इसकी चार आ गई, इसकी तीन आ गई, तो इसकी एक इफिशियंसी हो गई। यानी कि टोटल चार तीन सात एक आठ थी, आठ बराबर में दिया गया था सेवेंटी टू हंड्रेड और एक बराबर निकालना था, आठ ने बहत्तर, आंसर आ गया नौ सौ। ठीक है, पैसा हमेशा एफिशिएंसी के हिसाब से बांटते हैं। अब मान लो आप हो, आपका भाई है और एक लोग और कोई है, तीनों लोग हो एक खेत में काम कर रहे हो और आपका ही खेत है, तो आप और आपका भाई तो बहुत अच्छे से काम करेंगे, लेकिन ये जो तीसरा बंदा है वो उतने अच्छे से काम नहीं करेगा क्योंकि उसका नहीं है। तो फिर यहाँ पर क्या होगा, आप लोग काम करते रहेंगे और फिर अपनी मेहनत का पैसा इसको देंगे क्या? नहीं। इसीलिए एफिशिएंसी से बांटते हैं कि भाई जितना तुम काम करोगे उतना तुमको पैसा मिलेगा। ठीक है, अगला सवाल, एक वर्ग और एक समचतुर्भुज का आधार समान है तथा समचतुर्भुज 45 डिग्री के कोण पर झुका हुआ है। वर्ग के क्षेत्रफल और समचतुर्भुज के क्षेत्रफल का अनुपात कितना होगा? देखो कह रहा था एक वर्ग और एक समचतुर्भुज का आधार समान है, यानी कि इस तरीके से बना ये वर्ग। ठीक है, अब ये जो आधार रहा इस तरीके से हमने बना लिया, इसमें ये ये हो गया समचतुर्भुज बन गया, यही सेम आधार हो गया। अब कह रहा था समचतुर्भुज 45 डिग्री पे झुका, यानी कि टोटल 90 होता तो ये भी तो 45 होगा। कह रहा था वर्ग के क्षेत्रफल और समचतुर्भुज के क्षेत्रफल का अनुपात बताना है, यानी कि अगर ये ए है और ये ए है, अगर पूरे का लिखेंगे तो ए स्क्वायर हो गया एरिया, अगर इसका लिखोगे तो यहाँ पर ए लिखना पड़ेगा और आपको लिखना पड़ेगा ए इंटू में ए इंटू में साइन 45, अगर फार्मूला पता हो तो, नहीं पता हो तो कोई बात ही नहीं। जब आप इसका भी निकालोगे ना तो यहाँ पर 90 डिग्री होता है, ए लिखोगे ए, तो अगर इसका स्क्वायर एरिया निकालोगे किसका, स्क्वायर का, तो ए इंटू में ए इंटू में साइन 90 का मान वन होता है, ए स्क्वायर आ गया। वही चीज यहाँ पर लगती है। तो साइन 45 का मान एक बटे में रूट दो, यानी कि ए स्क्वायर अपॉन में रूट टू हो गया एरिया, तो यहाँ पर रेशियो ए स्क्वायर अपॉन में रूट टू, ये कैंसिल आउट, आंसर क्या आ गया रूट टू रेशियो वन। ठीक है, अगर ना पता हो तो नोट कर लेना। अगला सवाल, पी और क्यू कुल वेतन इतना है, पी और क्यू अपने अपने वेतन का क्रमशः इतने और इतना परसेंट बचाते हैं, यदि उनके व्यय समान है तो पी के वेतन और क्यू के वेतन का अनुपात। देखो ये पी का वेतन पी मान लिया, क्यू का वेतन क्यू मान लिया, इतना बचाते हैं तो ये खर्च कितना कर रहा है, साठ परसेंट बचा रहा, चालीस परसेंट खर्च कर रहा है, ये चालीस परसेंट बचा रहा तो साठ परसेंट खर्च कर रहा है। तो यहाँ पर इनका अगर रेशियो बनाएंगे पी अपॉन क्यू तो बीस तिया साठ, बीस दूनी चालीस, ये क्या आ गया, ये इनकम का रेशियो आ गया। तीन दो कितना हो गया पाँच, पाँच बराबर कितना दिया था सिक्स फोर जीरो के दे दिया था। हमसे पूछा गया था पी के वेतन और क्यू के वेतन का अनुपात, अरे तब तो आंसर आ चुका है, हम कहाँ इसके चक्कर में पड़े। अगला सवाल, 140 प्रति किलोग्राम और 90 प्रति किलोग्राम चावल को किस अनुपात में मिलाया जाए, ये तो आसान है, ठीक है, पूरा पढ़ना भी नहीं।
बीस हो गया, ये तीस हो गया, आंसर आ गया दो अनुपात तीन। अगला सवाल, एक बंद लकड़ी का बक्सा बाहर से इतना इतना और इतना ऊंचा है, यदि लकड़ी की मोटाई इतनी है तो बक्से के लिए आवश्यक लकड़ी का आयतन, तो आठ छंग अड़तालीस, चार सौ अस्सी हो गया, यानी कि ये नौ बचा, सात बचा और पाँच बचा, यानी कि सात पंजे पैंतीस, नौ पन्ना पैंतालीस, नौ तिया सत्ताईस और सात पंजे नौ तिया सत्ताईस और चार, डिफरेंस दस से पाँच गया पाँच बचा, सात से एक गया तो छः बचा, एक सौ पैंसठ। ठीक है, अब एक चीज़ समझो, जिस भी कमरे में बैठे हो आप उसके बारे में थोड़ा सोचो, ठीक है। वो एक कमरा है, अगर आपको यही सारी साइडें दे दी जाती दस आठ और छः, तो आप आयतन निकाल लेते, बढ़िया सा चार सौ अस्सी आप निकाल लेते। अब आपको क्या करना है, जो उस पर आपने लकड़ी की कवरिंग चढ़ा रखी है कमरे पे ना, उसको हटाना है, यानी कि वो लकड़ी की मोटाई पॉइंट फाइव थी, यानी कि अगर आप एक फर्श का देख लो, यानी कि ये छत है आपकी, ठीक है, ये या तो एक फेस मान लो, तो यहाँ पर ये कवरिंग चढ़ी थी, इस कवरिंग जो चढ़ी थी इसको मिलाकर पूरे ये दस थी, ठीक है। अब अगर ये कवरिंग हटा देंगे तो पॉइंट फाइव इधर से जाएगा, पॉइंट फाइव इधर से चला जाएगा, टोटल जाएगा कितना, एक, यानी कि दस से एक कम करेंगे तो नौ चला गया। तो इसी तरीके से आठ से भी एक गया, छः से भी एक गया, यानी कि लकड़ी की तो मोटाई चारों तरफ होगी ना, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई सब जगह होगी, तो उसी हिसाब से हमने वो माइनस करके फिर इसका निकाल लिया आयतन, दोनों का डिफरेंस किया तो लकड़ी का आयतन आ गया। भाई ये वाला लकड़ी सहित था, ये वाला लकड़ी को मतलब जो अंदर वाला भाग है जितना, ये वाला भाग इसको हो गया, तो ये वाला भाग ये पूरे भाग से हटा दिया तो केवल यही वाला भाग बचेगा जो हल्का हल्का सा कर रहा हूँ, ठीक है। अगला सवाल, चलिए फिर चौदह सितंबर की शिफ्ट थ्री आपकी समाप्त हो गई है। वैसे तो ये लास्ट शिफ्ट होती, लेकिन बारह की अभी आपकी बची हुई है, उसको भी करा देंगे, तो आप लोग बने रहिएगा, उसको करते हैं फिनिश। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, बस कमेंट करते रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।